हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त प्रीति आपके साथ। आज हम बनाएंगे एकदम खस्ता कुरकुरे नमकपारे। आइए रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल लिया है। इसमें हम लगाएंगे एक छन्नी। इसमें हम डालेंगे दो कप गेहूं का आटा। ये मैंने लिया एक कप, ये दूसरा कप। पहले हम गेहूं के आटे को छन्नी से छान लेंगे। आज हम नमकपारे बना रहे हैं गेहूं के आटे से। आप यहाँ पर आटे की जगह पर मैदे का यूज़ भी कर सकते हैं। आटे को हमने छन्नी से छान लिया है। इसमें हम डालेंगे चार टेबल स्पून सूजी। जो बारीक वाली सूजी होती है वही ली है। छोटी सी चम्मच ली जिसे हम रोज़ नाश्ता वगैरह करते हैं, उसी से मैंने चार टेबल स्पून सूजी इसमें डाली है। हम आज गेहूं के आटे से नमकपारे बना रहे हैं। इसमें थोड़ी सी सूजी डालने से एकदम हमारे कुरकुरे से नमकपारे बनेंगे। आप नहीं डालना चाहते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद के हिसाब से। साथ ही इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून अजवाइन। इसे हम हाथों से थोड़ा सा क्रश कर लेते हैं। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा जीरा भी डाल सकते हैं, जो साबुत जीरा होता है हाफ टी स्पून डाल सकते हैं। हमारे यहाँ पर जीरे का टेस्ट नमकपारे में पसंद नहीं करते हैं, इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ, केवल अजवाइन डाल रही हूँ। अब हम आटे में डालेंगे सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मोयन। मैंने यहाँ पर पहले वन फोर्थ कप तेल लिया है। थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम मोयन डालेंगे और आटे को हम अच्छे से मसलते हुए मिक्स करेंगे, जिससे हमारे आटे के कण कण में अच्छे से मोयन समा जाए। जितना हमें आवश्यकता लगेगी उतना ही हम इसमें मोयन का यूज़ करेंगे। देखिए मैंने आटे में तेल को अच्छे से मिक्स किया है। आप देख रहे हैं इस तरीके से हमारा जो आटा हम हल्का सा बांध रहे हैं तो बंध रहा है, मतलब हमारा आटे में मोयन परफेक्ट है। मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप ऑयल लिया था, इसमें से दो टेबल स्पून हमारा ऑयल बच गया है। मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि यदि हम बहुत ज़्यादा भी मोयन डाल देते हैं नमकपारे में तो हम इसे जब बेलते हैं तो वो टूटते हैं। साथ ही जो हमारे नमकपारे हैं वो ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब करते हैं। ये मोयन एकदम परफेक्ट है। हम थोड़ा सा आटे को बांध रहे हैं तो वो बंध रहा है, इतना ही हमें इसमें मोयन की आवश्यकता है। अब हम आटे को गूँथेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है गुनगुना पानी। थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम पानी डालेंगे और अच्छे से हम सख्त आटा इसका गूँथ कर तैयार करेंगे। नमकपारे के लिए हमें एकदम लूज़ आटा इसका तैयार नहीं करना है, हल्का सा कड़ा आटा हम इसमें लेंगे, जिससे हमारे जो नमकपारे हैं वो अच्छे से खस्ता बनते हैं और साथ ही तेल भी बहुत कम एब्जॉर्ब करते हैं। देखिए हमने इस तरीके से आटा गूँथ कर तैयार कर लिया है। आपको इसका थोड़ा सा सख्त ही आटा गूँथ कर तैयार करना है। इतना आटा गूँथने में मैंने यहाँ पर एक कप पानी का यूज़ किया है। अब हम आटे को लगभग 10 मिनट के लिए रेस्ट करने रख देते हैं, जिससे जो हमारा आटा अच्छे से सेट हो जाए, फूल जाए। देखिए 10 मिनट हो चुके हैं, हमारा आटा अच्छे से फूल गया है, सेट हो गया है। अब हम अब हम आटे को एक बार अच्छे से मसलते हुए चिकना कर लेते हैं। पटा या प्लेटफॉर्म जिस पे भी आप बेलना चाहते हैं उसे आप साफ कर लीजिए।
आटे को हम दो भागों में डिवाइड कर लेते हैं। इसकी हम एक चिकनी सी लोई बना लेंगे। लोई को हम थोड़ा सा पतला सा बेल कर तैयार कर लेंगे। आटा हमने बहुत ही अच्छे से सेट किया है, इसमें आपको कोई सूखा आटा या तेल वगैरह लगाने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ऐसे ही बहुत अच्छे से हमारा नमकपारे बेल जाएंगे। हमने आटा थोड़ा सा सख्त लगाया है, लेकिन आराम से बेल रहा, इतना ही हमने आटा ऐसा लगाया है। इसके आसपास की जो किनारियाँ हैं वो हल्की सी फट रही है, तो उसे हम अच्छे से संवार लेंगे। देखिए इस तरीके से हमने अच्छे से पतला सा बेलकर तैयार कर लिया है। अब आप नमकपारे का जैसा भी शेप देना चाहते हैं वैसा आप इसे कट कर सकते हैं, डायमंड शेप में या फिर स्क्वायर में, जैसा भी आप कट करना चाहें चाकू से आप इसे कट कर लेंगे। इस तरीके से हम सारे नमकपारे बेल कर तैयार करेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने कुछ नमकपारे बेल कर तैयार कर लिए हैं। नमक पारों को फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर गैस पर एक कढ़ाई रखी है। कढ़ाई में तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें हमारे जितने कढ़ाई में एक बार में आ जाए उतने हम नमकपारे कढ़ाई में डालेंगे। जब हम नमकपारे डालें उससे हम पहले तेल को थोड़ा सा अच्छे से गर्म कर लेंगे, जिससे हमारा जो नमक पारा है वो एकदम से तेल को एब्जॉर्ब ना करे। नमकपारे कढ़ाई में डालने के बाद भी हम हल्का सा गैस को थोड़ा सा कम करके मीडियम कर लेंगे गैस को और अच्छे से हम इसे अलटते पलटते हुए फ्राई कर लेंगे। नमकपारे की जो मोटाई पतलाई है वो सभी घरों में अलग अलग पसंद करते हैं, कोई एकदम पतले पसंद करते हैं, कोई थोड़े से मोटे पसंद करते हैं। तो जिस प्रकार से आपने नमकपारे बनाए हैं उसी प्रकार से आप इसे तलेंगे। यदि आपने नमकपारे थोड़े से मोटे बनाए होंगे तो उसे आप थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई करें, जिससे वो अच्छे से अंदर तक उसकी सिकाई हो जाए। सभी घरों की अलग अलग पसंद होती है, आप उसी प्रकार से बनाएंगे। यदि आप थोड़े से मोटे बनाते हैं तो वो अच्छे से फूल जाते हैं। देखिए अलटते पलटते नमक पारों को मैंने अच्छे से फ्राई किया है। बहुत ही प्यारा सा हल्का सुनहरा सा कलर इसमें आ गया है। तेल में से हम इसे निकाल लेंगे। इस तरीके से हम सारे नमक पारों को फ्राई करेंगे। देखिए इस तरीके से हमने सारे नमक पारों को फ्राई कर लिया है। मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ, एकदम खस्ता कुरकुरे हमारे नमकपारे बनकर तैयार है। तो इस होली पर आप भी बनाइए। वीडियो पसंद आए तो शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.